नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का इस नए वीडियो में स्वागत है। तो गाइज़ आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके quantum mechanics के इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के बारे में। तो इससे पहले आपने देखा है कि हमने quantum mechanics के काफ़ी सारे जो वीडियो लेक्चर्स हैं, फॉर्मूला रिवीजन बोलिए या फिर Crash Course बोलिए, हमने अपलोड किया है। ठीक है, आपको हमारे चैनल पे एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी जिसमें कि आपके ऑलरेडी आठ लेक्चर अवेलेबल हैं और उन लेक्चर की मदद से आप अपने किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, हमने बेसिक से स्टार्ट किया है और उसको एडवांस तक लेके जा रहे हैं गाइस। तो स्टार्टिंग वाले जो भी आपके टॉपिक्स होंगे वो आपके एमएससी लेवल तक के जो भी एग्जाम्स हो जाते हैं, जैसे कि IIT JAM हो गया, CUET PG, आपके पीजीटी हो गया, और उसके बाद जो आपके एडवांस वाले होंगे आपको उधर भी काम आएंगे। CSIR NET physical science हो गया, GATE Physics हो गया, SET physical science, TIFR physics, just physics. ठीक है, तो एक जो प्लेलिस्ट है उसमें आपको इसी तरीके से सारे लेक्चर्स देखने को मिल रहे हैं। तो जो आपके सारे लेक्चर्स हैं वो आपके हायर लेवल के एग्जाम्स के लिए, और जो कुछ आपके स्टार्टिंग के लेक्चर्स होंगे आपको वो देखने को मिल जाएगा वहाँ पे। सारे जो आपके टॉपिक्स होंगे ना एक बार देख लीजिएगा, आपके सिलेबस में बिलोंग करता है कि नहीं करता उसके बाद ही उसको देखिएगा आप लोग। ठीक है, तो ये हमारा कंप्लीट हम इसमें करेंगे, हर तरीके के जो आपके कॉन्सेप्ट होते हैं, किस तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व किया जाता है, हम हर चीज़ को वहाँ पे कवर कर रहे हैं। ठीक है, इसमें भी आपके काफ़ी सारे जो कॉन्सेप्ट होंगे उसको कवर करेंगे और देखेंगे कि जो भी आपके कॉन्सेप्ट है कैसे अप्लाई किए जा सकते हैं, कैसे आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो हम उसको सॉल्व करेंगे और आपका जो भी quantum mechanics होगा बहुत बढ़िया से सॉल्व हो जाएगा, हमारे क्वेश्चन सॉल्व करने आ जाएंगे और हमारे लिए काफ़ी आसानी हो जाएगी। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे अगर आप नए हैं, हमें पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आपके लाइव सेशंस भी हम लेके आने वाले हैं गाइस। ठीक है, तो लाइव क्लासेस भी अब आपकी चलेंगी, तो सब्सक्राइब करके रख लीजिए, तो आपके रिकॉर्डेड भी आते रहेंगे, लाइव भी आते रहेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। और गाइस अगर आप हमारे कोर्सेज की मदद से अपने एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे एप्लीकेशन पे आपके लिए कोर्सेज भी अवेलेबल है। ठीक है, आपके Crash Course हो गए, रिकॉर्डेड Complete Course हो गए, आपके लाइव बैचेज हो गए, सब कुछ आपका अवेलेबल है, टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है। ठीक है, तो आप हमारे एप्लीकेशन पे चले जाइए, आपको CSIR NET physical science, IIT JAM physics, GATE physics, CUET PG physics, PGT physics हो गया, सेट फिजिक्स हो गया आपका, ठीक है, असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम्स हो गए, सभी के लिए कोर्सेज अवेलेबल है। ठीक है, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो क्या करना होगा, हमारा एप्लीकेशन है गाइस गूगल प्ले स्टोर पे Raj Physics Tutorials या फिर Raj Physics बस आप सर्च करेंगे तो हमारा एप्लीकेशन मिल जाएगा, आप उसको डाउनलोड करके कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, या फिर इस नंबर पे भी आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, अपने कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, चलिए टॉपिक पर वापस आते हैं।
देखिए गाइस, आज हम जो बात करने वाले हैं आपका सबसे पहले de broglie hypothesis के बारे में बात करने वाले हैं। ये जो आपका टॉपिक है इससे काफ़ी सारे क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में ऑलरेडी बन चुके हैं, ठीक है। ये जो आपका टॉपिक है काफ़ी छोटे छोटे क्वेश्चंस बनाता है गाइस, और इसका जो यूज़ होता है थोड़ा सा स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को भी अप्लाई करके इसके क्वेश्चंस किए जा सकते हैं, ठीक है। तो हर तरीके के क्वेश्चंस यहाँ से भी बनेंगे। देखिए इसमें सबसे पहला जो फॉर्मूला है वो आपका क्या आता है, de Broglie wavelength, ठीक है ना। हमारा जो de Broglie wavelength होता है वही वो de Broglie hypothesis के अंदर आता है, lambda is equal to h by p. यहाँ पे आप जो h देख रहे हैं गाइस, इसको हम प्लैंक कांस्टेंट के नाम से जानते हैं। जो आपका p है ये आपका लीनियर मोमेंटम आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसको अगर थोड़ा सा अरेंज कर दिया जाए, एडजस्ट कर दिया जाए, तो ये p is equal to h by lambda हो सकता है, या फिर अगर हम चाहें ये जो आपका h है अगर रिड्यूस प्लैंक कांस्टेंट के फॉर्म में रख दिया जाए, और जो आपका ये वेवलेंथ है, जो आपका de Broglie wavelength है, इसको अगर वेव वेक्टर के फॉर्म में रख दिया जाए तो हमारे पास एक नया रिलेशन अपने मोमेंटम का बन सकता है गाइस। वो आपका क्या बनेगा, P is equal to h cross k, ठीक है। याद रहे हमारे पास ये जो रिलेशन है इसी तरीके से आया है। हमारा जो h cross होता है ना गाइस, इसका मतलब आप याद रखिएगा h by two पाई, ठीक है ना, और k is equal to two pi by lambda, या फिर lambda is equal to two pi by k। तो ये लेमडा और ये जो आपका h है यहाँ से इसको हमने रख के ये वाली वैल्यू कैलकुलेट करी है। याद रखिएगा ये यूज होता है हमारे क्वेश्चन पे गाइस, ठीक है। यहाँ पे आप याद रखिएगा k is equal to two pi by lambda होता है, या फिर इसको lambda is equal to pi by k, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया। हमारे पास जो एनर्जी का फॉर्मूला होता है guys, E is equal to h nu, ये तो आप जानते हैं, आपका h वही प्लैंक कांस्टेंट हो जाता है, न्यू आपका फ्रीक्वेंसी हो जाता है। इसकी जगह पर हमारे पास फिर से एक रिलेशन बन सकता है गाइस, रिड्यूस प्लैंक कांस्टेंट और एंगुलर फ्रीक्वेंसी के साथ। ये आपका क्या हो जाता है, E is equal to h cross omega अपना हो जाता है, ठीक है। तो ये भी रिलेशन सही है, ये वाला भी रिलेशन सही है, जिस तरीके से हमें ज़रूरत होगी उसी तरीके से हम इसको यूज़ करेंगे, ठीक है। हमारा जो P होता है मैंने आपको बताया लीनियर मोमेंटम बोलते हैं, या फिर सिंपल मोमेंटम भी बोल सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। K का मतलब आप जानते ही हैं, आपका न्यू फ्रीक्वेंसी होता ही है। अब देखिए गाइस, हमारे पास ना जो de Broglie hypothesis होता है, इसकी एप्लीकेशन दो जगह देखने को मिल सकते हैं। एक तो आपका जो नॉन रिलेटिविस्टिक होता है और दूसरा आपका रिलेटिविस्टिक होता है, ठीक है। तो इन दोनों कैटेगरीज के बारे में थोड़ा सा हमें जानना पड़ेगा, क्योंकि इनमें से किसी भी कैटेगरी से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कहीं से भी आपके क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपका जो नॉन रिलेटिविस्टिक फॉर्म है इसको हम देखते हैं। इसमें हम क्या कर सकते हैं गाइस, मान लीजिए जैसे कि हम lambda is equal to h by p जान रहे हैं, ठीक है। तो मैंने नॉन रिलेटिविस्टिक बोला है गाइस, तो इसमें हम जो भी मास यूज़ करेंगे आपका m होगा, ठीक है, उसमें कोई भी रिलेटिविस्टिक टाइप की चीज़ें नहीं देखने को मिलती, ये डिफरेंस आपको पता होना चाहिए, ठीक है।
तो अगर हम मान लीजिए बात करते हैं हमारा जो काइनेटिक एनर्जी होता है, हम जानते हैं ना कि पी ई स्क्वायर अपॉन में टू एम या फिर आपका हाफ पी स्क्वायर अपॉन में एम अपने पास होता है, ये तो आप चीजें जानते ही हैं। और काइनेटिक एनर्जी आपका ये भी होता है हाफ एम वी स्क्वायर, लेकिन हमें इसे फिलहाल मतलब नहीं है गाइस, हम इसको काइनेटिक एनर्जी तो बोलेंगे लेकिन हमें मोमेंटम के फॉर्म में चाहिए। तो kinetic energy is equal to P square upon two M, ठीक है। हमारा जो काइनेटिक एनर्जी होता है गाइस, आपको ध्यान रखना है कि इसको हम के भी लिख सकते हैं, जैसे के ई मतलब काइनेटिक एनर्जी, या फिर शॉर्टकट में आप इसको बहुत जगह के ई भी लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसको आपका टी से भी रिप्रेजेंट किया जाता है, तो अगर आपको टी दिखता है तो इसका मतलब ये भी ध्यान रखना है कि वो भी आपका काइनेटिक एनर्जी ही है। तो कोई भी चीज़ मैं यूज़ करूँ आपको उसका मतलब पता होना चाहिए, नहीं तो बहुत बार हम उन जो टर्म्स को यूज़ करते हैं उनका मतलब नहीं जानते हैं, इस कारण से भी क्वेश्चंस गलत हो जाते हैं गाइस, ठीक है। तो याद रखिए यहाँ से अगर थोड़ा सा अरेंज कर दिया जाए तो हमारे पास जो P की वैल्यू है under root two M into kinetic energy मिल जाएगी। ऐसा हो सकता है ना, मैं इसको काइनेटिक एनर्जी की जगह पर K लिखूं या फिर T लिख देता हूं तो हमारे पास ये रिलेशन मिल जाएगा। अब मैं क्या करूंगा गाइस, हमारा जो de Broglie wavelength है lambda is equal to H by P, अब P की जगह पे मेरा क्या हो जाएगा अपना under root two M into kinetic energy, ठीक है। तो H upon under root two M kinetic energy या फिर H upon under root two M into T, तो T भी आपका काइनेटिक एनर्जी ही यहाँ पे हो रहा है, ठीक है। याद रखिएगा इस तरीके की चीजें हम यूज करेंगे। तो आप देखेंगे कई सारे क्वेश्चंस इस पे मिल जाएंगे, हमारे हर एक एग्जाम में इस टाइप की चीजें आती रहती हैं, ठीक है, याद रखना है। उसके बाद देखेंगे हमारे पास ये जो अभी टर्म था, जैसे काइनेटिक एनर्जी के टर्म्स में हमने इसको देखा, इसको अगर चाहें तो थोड़ा सा एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल के फॉर्म में भी रिप्लेस कर सकते हैं, वहां पे एक नया रिलेशन बना सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए गाइस हमारे पास कोई भी एक पार्टिकल है जिसका मास m हम लेके चल रहे हैं, ठीक है, कोई भी पार्टिकल हो सकता है जो भी आपको क्वेश्चन में दिया जाए, तो उसका मास मान लीजिए m हो जाता है। और ऐसा भी हम लेके चलेंगे गाइस जो भी आपका पार्टिकल होगा उसके पास कुछ चार्ज भी हो सकता है, तो उसका मास m हो जाता है, चार्ज q हो सकता है, एंड उसको हम पोटेंशियल डिफरेंस v से क्या करना चाहते हैं गाइस, एक्सेलरेट करना चाहते हैं, ठीक है। आपके क्वेश्चन में दिया जाएगा कि एक पार्टिकल है जिसका चार्ज q है, उसका मास m है और उसको हम कुछ पोटेंशियल डिफरेंस v से एक्सेलरेट करना चाहते हैं, तो ये हम कर रहे हैं। तो अगर ऐसा करते हैं गाइस तो हमारे पास जो काइनेटिक एनर्जी है या फिर सिंपल आप एनर्जी बोल सकते हैं उसको, ठीक है, उसका एक रिलेशन वहां पे हो जाता है चार्ज और जो आपका पोटेंशियल डिफरेंस होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो आपका काइनेटिक एनर्जी है या फिर टी से आप उसको रिप्रेजेंट कर लीजिए, कितना हो जाएगा Q into we, तो Q आपका वही चार्ज हो जाता है और आपके पास जो V है वो अपना पोटेंशियल डिफरेंस हो जाता है, ठीक है।
तो हमने अभी आपको जो रिलेशन बताया था गाइस यहाँ पे, ये h upon under root two m into kinetic energy या फिर एनर्जी, तो मैं उसको वहां पे काइनेटिक एनर्जी की जगह पे क्यू वी रख सकता हूँ। ठीक है, देख रहे हैं ना आप यहाँ पे, तो हमारे पास ये lambda is equal to de Broglie wavelength जो अपना है is equal to h upon under root two m q v अपना हो जाता है। ठीक है, ये जो अब आपके पास वेवलेंथ दिख रहा है, डी ब्रोगली वेवलेंथ दिख रहा है, इस पे हम बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। यहां से डायरेक्टली भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, कई बार तो इसका फॉर्मूला ही पूछ दिया गया है कि इलेक्ट्रॉन के लिए बताइए हमारा जो डी ब्रोगली वेवलेंथ हो जाता है और आपका जो पोटेंशियल डिफरेंस है उसके बीच में क्या रिलेशन होता है, तो इसको सॉल्व भी किया जा सकता है गाइस। जैसे कि अगर हम h की वैल्यू पुट करें, h की वैल्यू तो फिक्स है, वो तो चेंज नहीं होने वाला है ना। ठीक है, वही अगर मैं इलेक्ट्रॉन की बात करूं तो इलेक्ट्रॉन के लिए आपका ये m जो है मास हो जाता है, इलेक्ट्रॉन का मास हो जाएगा, q आपका वही इलेक्ट्रॉन का चार्ज हो जाएगा। ठीक है, तो ये अगर आपको किसी भी पार्टिकल के लिए पूछा जाता है तो आपको उसका चार्ज चाहिए और उसका मास चाहिए, उसके बाद आप इसका क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद हमें बस एक ही चीज की जरूरत रहेगी, वो आपका क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस। तो मैं बस आपको किसी एक पार्टिकल के लिए बोलूं कि भाई ये जो आपका पार्टिकल है इसके लिए आप बताइए कि इसका जो वेवलेंथ है और पोटेंशियल डिफरेंस उसके बीच में क्या रिलेशन हो सकता है। ठीक है, उस टाइम पे बस हमें जो फाइनल रिलेशन होगा ना गाइस, बस दो ही चीजें उसमें दिखेंगी, वो आपका क्या है, आपका लेमडा और वी। जैसे कि मैंने इलेक्ट्रॉन के लिए इसको सॉल्व किया है गाइस, इलेक्ट्रॉन के लिए क्या क्या वैल्यूज हो जाएंगी, आपका जो इलेक्ट्रॉन का मास है और आपका जो चार्ज है वो तो फिक्स है, वो तो चेंज नहीं हो सकता ना, आपका एच भी फिक्स है तो वो भी मैं रख सकता हूं। तो इन सभी वैल्यूज को रखने के बाद हमारे पास जो डी ब्रोगली वेवलेंथ है पोटेंशियल डिफरेंस के साथ क्या रिलेशन लेके आता है, lambda is equal to 12.3 angstrom divided by under root V. ठीक है, ये जो आपका क्वेश्चन है काफी सारे एग्जाम्स में डायरेक्टली पूछा जा चुका है, अगर आप इसको ध्यान नहीं रखेंगे तो बहुत सारी गलतियां हो सकती है। ठीक है, इसमें बस हमें क्या चाहिए, अपना पोटेंशियल डिफरेंस चाहिए, तो हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। यहीं पे अगर मैं ये करता है कि मेरे पास ये जो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन मान लीजिए नहीं लेके चल रहा, मैं प्रोटॉन ले लेता हूँ, न्यूट्रॉन ले लेता हूँ, या फिर कोई अल्फा पार्टिकल ले लेता हूँ, तो ऐसे कोई भी पार्टिकल हो जिनका हमें चार्ज गिवन है, अपना मास गिवन है, उसके बाद इसका क्वेश्चन सॉल्व किया जा सकता है। ठीक है, तो ये याद रखना है कि बस ये जो वैल्यू होगी अपने इलेक्ट्रॉन के लिए वैलिड है, ये हर जगह वैलिड नहीं होगा, ये एक एप्लीकेशन के तौर पे आप इसको लीजिए। ठीक है, तो ऐसे कई सारे पार्टिकल्स के लिए आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं और हमारे पास अपना जो फॉर्मूला है यूज हो सकता है। ठीक है, तो ये जनरल फॉर्मूला है गाइस, और नॉर्मली अगर इलेक्ट्रॉन के लिए बोला जाए तो ये वाला फॉर्मूला है। ये कई सारे एग्जाम्स में क्वेश्चन आएगा, जैसे कि IIT JAM हो गया, CUET PG हो गया, सेट फिजिक्स का एग्जाम हो गया, असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम हो गया, हर जगह इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। ठीक है, तो हल्के में मत लीजिएगा, ये सब चीज़ें हमें कंफ्यूज कर देती हैं। ठीक है, ये सब आपके यूनिट्स आप अपने क्वेश्चन देख ही सकते हैं। आपका एम वाला हो जाता है, क्यू वाला हो जाता है, प्लैंक कांस्टेंट जो भी आपके पास जूल सेकेंड है। ठीक है, तो हर तरीके की चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। ठीक है ना, याद रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं कि आपका जो रिलेटिविस्टिक है, पिछला अभी जो हमने देखा वो आपका नॉन रिलेटिविस्टिक टर्म्स में था, अब हमारे पास रिलेटिविस्टिक टर्म्स है गाइस, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाता है, अगर हम in terms of kinetic energy के फॉर्म में बात करें तो क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं। अब मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि जो काइनेटिक एनर्जी है मैं इसको के यूज़ कर सकता हूँ या फिर टी लिख सकता हूँ, तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। तो गाइस इसको भी सॉल्व करना, इसको भी एक तरह से डिराइव करना काफ़ी आसान हो जाता है, क्योंकि हमारे पास इसका जो बेसिक रिलेशन है वो तो हम जानते हैं, ठीक है। जैसे कि ये जो रिलेशन था हम इसमें भी पी को रिप्लेस करते थे हमारा नॉन रिलेटिविस्टिक फॉर्म। अब बस यही है, ये जो आपका पी दिख रहा है इसको हम रिलेटिविस्टिक फॉर्म में रिप्लेस करेंगे, उसके बाद इसका फॉर्मूला आराम से आ जाएगा, ठीक है। तो आप जानते हैं गाइस हमारे पास एक फॉर्मूला होता है टोटल एनर्जी वाला। टोटल एनर्जी का whole square is equal to P square C square plus M naught square C की पावर फोर, ठीक है, ऐसा होता है। ये जो आपका ई है टोटल एनर्जी हो जाता है, पी आपका वही मोमेंटम, सी आपका speed of light, M naught जो आप देख रहे हैं गाइस वो आपका रेस्ट मास होता है, ठीक है। आप अपने स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में जाके देखेंगे तो ये सारी चीज़ें एकदम बढ़िया से बताई गई। हमने स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी का भी लेक्चर कर रखा है गाइस, आप उसको भी देख लीजिएगा। वैसे क्लासिकल मैकेनिक्स में हम उसको भी आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है, उसके भी शॉर्टकट फॉर्मूलाज हम बात करेंगे, ठीक है। डिटेल में हमने क्वेश्चंस और आपके जो टॉपिक्स है डिस्कस कर रखा है, आप उसको देखना चाहते हो तो एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा, आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो हमारे पास जो अपना रिलेटिविस्टिक फॉर्म होता है, अगर पार्टिकल के मास की बात करें तो वो आपका m है, जिसको कि हम रिलेटिविस्टिक मास भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका रिलेशन है। हम इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके यहाँ से जो p की वैल्यू है ना गाइस वो कैलकुलेट कर सकते हैं। कितना आ जाएगा, P is equal to one by C under root E square minus M naught square C की पावर फोर, इतना कुछ हमें मिल जाता है, ठीक है। अब हम एक काम कर सकते हैं गाइस, हमारे पास जो टोटल एनर्जी है उसका एक और भी रिलेशन हमारे पास अवेलेबल है, वो क्या है, total energy is equal to kinetic energy plus rest mass energy. तो यहाँ से जो ये रिलेशन दिख रहा है इसको हम यहाँ पे पुट कर सकते हैं, उसको सिंप्लीफाई कर लेंगे, हमारे पास एक रिलेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो kinetic energy plus rest mass energy, तो kinetic energy plus M naught C square मैं इसको रख सकता हूँ, तो ई स्क्वायर की वैल्यू मुझे यहाँ पे पुट करनी है ठीक है। तो उसी वाले रिलेशन में आ जाइए, पी इज इक्वल टू जो दिख रहा है P is equal to one by C under root जो ई स्क्वायर था minus M naught square C की पावर फोर। तो हमने ई स्क्वायर के जगह पे ई की वैल्यू अपनी रख दी है, उसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास कुछ इतना मिल जाता है, ठीक है। आप इसको होल स्क्वायर करेंगे, आपका काइनेटिक एनर्जी का whole square plus M naught square C की पावर फोर, तो ये जो एम नॉट स्क्वायर सी की पावर फोर होगा ना गाइस, ये नेगेटिव वाले पोर्शन के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। हमारे पास बस क्या बचेगा, काइनेटिक एनर्जी का whole square plus two K M naught C square, ठीक है ना, क्योंकि आपका A square B square plus two A B होगा ना, तो वही चीज़ है, वहां से एक काइनेटिक एनर्जी कॉमन दिख रहा है, उसको मैंने कॉमन ले लिया है। उसके बाद ये आपकी जो वैल्यू हो चुकी है रिलेटिविस्टिक फॉर्म में मोमेंटम की वैल्यू हो चुकी है, ठीक है।
तो इस रिलेशन को आप अपना जो de Broglie wavelength है वहां पे रख दीजिए, आपको अपना रिलेशन फाइनल मिल जाता है। कितना है गाइस यहाँ पे, lambda is equal to h upon आपका जो पी की वैल्यू है वो कितनी आई है, one upon C under root kinetic energy, मैंने उसको शॉर्टकट में के लिखा है या फिर टी में लिख सकता हूँ, मैंने आपको कई बार बोला है। तो के इन ब्रैकेट के plus two M naught C square, ठीक है। ये जो आपका सी है यहाँ से ये ऊपर आ जाएगा गाइस, तो आपके पास फाइनल जो रिलेशन होगा कितना हो जाएगा, lambda is equal to h C divided by under root K in bracket K plus two M naught C square, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपके क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व किए जा सकते हैं। ये जो आपका रिजल्ट है ना गाइस, ये फाइनल वाला, ये डायरेक्ट भी क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं, ठीक है। ये डायरेक्ट भी कई बार एग्जाम्स में आ चुका है, आपका जो सी का एग्जाम है, IIT JAM physics का एग्जाम है, पीजीटी हो गया, तो ये हर जगह ये डायरेक्ट भी आ सकता है। तो हल्के में मत लीजिएगा, जैसा कि मैंने आपको सारे फॉर्मूलाज के साथ यही बोला है कि हल्के में किसी को भी हम नहीं ले सकते, नहीं तो हमारा क्वेश्चन गलत हो जाएगा। और अगर डायरेक्ट आता है तो फॉर्मूला याद रहना चाहिए गाइस, हम डायरेक्ट भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। उम्मीद है सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं, ध्यान से देखते चलिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं गाइस, हमारे पास एक नया कॉन्सेप्ट है जिसको कि हम हाइजेनबर्ग का uncertainty principle बोल सकते हैं, ठीक है। ये जो आपका प्रिंसिपल है गाइस, कई बार हमें कंफ्यूज कर देता है। जो आप अनसर्टेनिटीज की बात करते हैं, जैसे कि पोजीशन एंड मोमेंटम हो जाता है, फिर आपका एनर्जी एंड टाइम में हो जाता है, फिर आपका एंगुलर मोमेंटम और एंगुलर डिस्प्लेसमेंट में हो जाता है, ठीक है। तो हमारा जो हाइजेनबर्ग का uncertainty principle है, इन तीनों जगह पे अप्लाई किया जा सकता है। हम इनके प्रोडक्ट के बारे में ही बात करते हैं, जैसे कि आपकी अनसर्टेनिटीज होती हैं जिसको कि हम डेल से मान लीजिए कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। जो आपके पास प्रोडक्ट ऑफ अनसर्टेनिटीज होती हैं in determining the position and momentum of a particle at same instant, ठीक है। तो हमारे पास जो अनसर्टेनिटीज हैं हम डिटरमाइन करना चाहते हैं किसमें, आपके जो पोजीशन है और अपने मोमेंटम, तो उनके प्रोडक्ट के बारे में ही हम बात करते हैं गाइस, ठीक है। तो उनका जो प्रोडक्ट है उसकी वैल्यू कितनी होती है गाइस, ग्रेटर या फिर इक्वल टू एच क्रॉस यहाँ पे होता है। इसको हम क्या बोलते हैं, हाइजेनबर्ग का uncertainty principle बोलते हैं, ठीक है। याद रहे ये डेल एक्स इंटू यहां पे प्रोडक्ट हो रहा है गाइस आपका del P greater than equal to आपका एच क्रॉस, या फिर इसको चाहो तो आप ऐसे भी लिख सकते हो अप्रोक्सीमेट इक्वल टू, इतना भी रखा जा सकता है। कई बार क्वेश्चंस में इसको जरूरत पड़ती है गाइस इसको रखने की। आप इसको देखेंगे एच क्रॉस ये, ठीक है, या फिर यहाँ पे एच क्रॉस अपॉन मैं इसको आर भी रख सकता हूँ, या फिर जो वन डायमेंशनल पोटेंशियल वैल्यू उसकी जो विड्थ होती है वो भी मैं रख सकता हूँ, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे पोजीशन है गाइस, तो पोजीशन आपका रेडियस भी हो सकता है, आपका जो विड्थ है पोटेंशियल वैल्यू वाली वो भी हो सकती है। तो क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग आप इसको यूज कर सकते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस में इसका ऐसे ही यूज होता है, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा, ये जो एक जनरल हाइजेनबर्ग का uncertainty principle होता है इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। लेकिन ये वाला जो रिलेशन होता है ना गाइस, हर जगह वैलिड नहीं होता है, क्योंकि हमारे पास इससे कम भी एक वैल्यू होती है वो बहुत बार यूज किया जाता है, लेकिन अगर नॉर्मली पूछा जाए तो आप इसको यही यूज करेंगे, ठीक है। तो ये तो जो आपका रिलेशन है ये बस किसके लिए है, पोजीशन और जो आपका मोमेंटम है उनमें जो अनसर्टेनिटीज होंगी उनको हम डिटरमाइन करना चाहते हैं, उनका जो प्रोडक्ट है आपका ग्रेटर और इक्वल टू एच क्रॉस है। लेकिन यही सेम चीज आपके एनर्जी और टाइम के साथ भी हो सकती है गाइस, ठीक है। तो उनकी जो अनसर्टेनिटीज हैं आपका, उनका प्रोडक्ट हम देखना चाहते हैं, आपके uncertainties in energy into uncertainty in आपका जो टाइम है, इसकी वैल्यू क्या है, greater than equal to H cross है गाइस। सेम टू सेम आपका एक और रिलेशन यहाँ पे बन सकता है जो कि एंगुलर मोमेंटम जो अनसर्टेनिटी है इनटू एंगुलर डिस्प्लेसमेंट या फिर जो एंगल अपने पास होता है उसमें जो अनसर्टेनिटी है, ठीक है, उनका जो प्रोडक्ट है greater than equal to H cross यहाँ पे हो रहा है। तो ये जो हाइजेनबर्ग का uncertainty principle है यहाँ पे भी वैलिड है और यहाँ पे भी वैलिड है, इस पे भी क्वेश्चंस डायरेक्टली आ जाते हैं। मतलब हमें कई बार ये भी पूछा जा सकता है कि भाई बताइए आपका ये जो क्वेश्चन दिख रहा है इसमें हाइजेनबर्ग का uncertainty principle कौन सा करेक्ट है, तो याद रखना है ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है और ये भी करेक्ट है। मान लीजिए हमने अगर ये दोनों नहीं देखा हो तो हमें लगेगा कि यार हमने तो बस पोजीशन मोमेंटम का पढ़ रखा है, तो ऐसी गलतियां हो सकती हैं, हम ऐसी छोटी मोटी गलतियां नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ है, याद रखिएगा, ठीक है ना। इस पर क्वेश्चंस आ जाते हैं, हम यूज करते रहते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें गाइस यहाँ पे जो आपका हाइजेनबर्ग का uncertainty principle है, इसका एक एग्जैक्ट स्टेटमेंट होता है, मतलब कि जो आपने del X del P greater than equal to H cross देखा है उसकी जो वैल्यू होती है ना गाइस, एक ऐसा वैल्यू है, मतलब एक ऐसा फिक्स्ड वैल्यू उससे कम नहीं हो सकता है। वो क्या है गाइस आपका order of H cross by two. आप देखेंगे ना कि हमारे पास जो अनसर्टेनिटीज है, जो प्रोडक्ट है उनका, उनकी जो वैल्यू होगी इससे कम नहीं हो सकता है। तो बहुत सारे क्वेश्चंस में ये वाला रिलेशन भी आपको देखने को मिलता है। तो ये एग्जैक्ट स्टेटमेंट आपका बोला जाता है गाइस, ठीक है। और ये सबके लिए वैलिड है, पोजीशन मोमेंटम के लिए वैलिड है, एनर्जी एंड टाइम के लिए वैलिड है, एंगुलर मोमेंटम और एंगुलर डिस्प्लेसमेंट के लिए ये वैलिड होता है। तो ये वाला भी फॉर्मूला सही है और वो वाला भी फॉर्मूला सही है। बस ये कि बहुत बार ऐसा भी होता है ना गाइस, क्वेश्चन में मेंशन करके आ जाता है कि आपको ये वाला रिलेशन यूज करना है, आपका एच क्रॉस यूज होगा कि H cross by two use होगा, लेकिन अगर यूज नहीं होता है, कोई फॉर्मूला नहीं दिया जाता है, तो हम सिंपल अपना एच क्रॉस वाला यूज कर सकते हैं, ठीक है। ये जो आपकी वैल्यूज होंगे ना गाइस, ये एक तरह से इक्वल ही है, क्योंकि एच क्रॉस आप जो देखते हैं जो आपका रिड्यूस प्लैंक कांस्टेंट है उसके ऑर्डर में और एच क्रॉस बाई टू उसकी जो वैल्यू उसके ऑर्डर में कोई खास अंतर नहीं होगा गाइस, ठीक है ना, ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। तो इस कारण से हम दोनों वैल्यूज को करेक्ट बोल सकते हैं, अपना जो कॉन्सेप्ट है दोनों जगह वैलिड होता है, ठीक है। तो आपको जो अपने क्वेश्चंस होंगे सॉल्व करके देखना पड़ेगा कि भाई एच क्रॉस पे उसकी वैल्यू सही आ रही है या फिर एच क्रॉस बाई टू पे अपनी वैल्यू सही आ रही है, क्योंकि अगर मेंशन नहीं किया जाता तो हम इस तरीके से एक बार चेक कर सकते हैं। लेकिन हम शुरुआत अपना जो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए करेंगे ना गाइस, वो आपका एच क्रॉस से ही करेंगे। हो सकता है कि डायरेक्टली आपका उसी पे क्वेश्चन सॉल्व हो जाए तो हम एच क्रॉस बाई टू करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, या फिर अगर एच क्रॉस पे अगर देख लेते हैं आंसर नहीं मिल पा रहा है तो टू से डिवाइड करने में फिर कितना ही टाइम लगेगा, ठीक है। तो इसीलिए थोड़ा सा क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम अगर फॉर्मूले का कोई मेंशन नहीं है, वहाँ पे हमें फॉर्मूले के बारे में नहीं बताया गया कि कौन सा यूज़ करना है, तो इस ट्रिक को थोड़ा सा फॉलो कर सकते हैं। बेसिक सा ही कॉन्सेप्ट है गाइस, अपनी सुविधा के लिए हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सबके लिए वैलिड है, तीनों जॉब के रूल उधर थे, जैसे कि आपका यहाँ पे तीनों रूल बन रहे थे, position momentum, energy time, angular momentum और angular displacement, same to same यहाँ पे एग्जैक्ट स्टेटमेंट भी तीनों का बन सकता है, ठीक है। तो ये भी डायरेक्टली आपका क्वेश्चन वहां से बनाया जा सकता है। जैसा कि मैंने आपको बोला, आपका जो मीन मोमेंटम या फिर एवरेज मोमेंटम जैसे बोला जा सकता है, ठीक है, H cross by two into जो रेडियस हो सकता है, डिस्प्लेसमेंट हो सकता है, पोजीशन हो सकता है, या फिर जो पोटेंशियल वेल वाली विड्थ हो सकती है, वो हम देख सकते हैं क्वेश्चंस में सॉल्व करने को यूज करते रहते हैं, ठीक है। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे जो आपका फॉर्मूला है, जो आपका Heisenberg Uncertainty Principle, इसकी एप्लीकेशन क्या क्या हो सकते हैं, बहुत बार इन पे भी क्वेश्चंस आ जाते हैं। हम कहाँ कहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि non existence of the electrons in the nucleus, तो हम वहां पे भी अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि जो आपका न्यूक्लियस है तो उसके अपने जो वहां पे इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, उसके नॉन एग्जिस्टेंस पे भी, मतलब कि वहां पे वो एग्जिस्ट नहीं कर रहे हैं न्यूक्लियस के अंदर, हम वहां पे भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। जो हमारे पास बोहर ऑर्बिट होता है गाइस, ठीक है ना, उसका जो फर्स्ट ऑर्बिट है उसके रेडियस में भी इसको अप्लाई किया जा सकता है, वहां पे भी इसको हम यूज कर सकते हैं, क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। हमारा जो हार्मोनिक ऑसिलेटर होता है गाइस, जो आप बोल सकते हैं अपना जो जीरो पॉइंट एनर्जी है, तो वहां पे जो मिनिमम एनर्जी होती है अपने हार्मोनिक ऑसिलेटर की, वहां पे भी इसको यूज किया जा सकता है, उसकी मदद से जीरो पॉइंट एनर्जी को कैलकुलेट किया जा सकता है, यूज कर सकते हैं, ठीक है। हमारे पास ये जो रिलेशन है जैसे कि वन डायमेंशनल पोटेंशियल वेल है, अगर वन डायमेंशनल बॉक्स में कोई भी पार्टिकल है तो उसकी एनर्जी में भी इसको यूज किया जा सकता है, वहां पे भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं गाइस, ठीक है। हमारे पास जो स्पेक्ट्रल लाइन्स है उनकी जो फाइनाइट विड्थ है वहां पे भी इसको यूज किया जा सकता है, उनके लिए हम इसको काम में ला सकते हैं, हमें ध्यान रखना है। कई बार ऐसा भी क्वेश्चन होगा गाइस, ये जो पांच मैंने एप्लीकेशंस बताए हैं, चार ऑप्शंस करके आपके इसमें से तीन ऑप्शन सही दे दिए जाएंगे, बोला जाएगा कि कौन सा इनकरेक्ट है, एक ऑप्शन में कुछ अलग तरीके की वैल्यू लिख दी जाएगी या फिर कुछ गलत सलत वहां पे स्टेटमेंट बना दिया जाएगा, बोला जाएगा कि आपको इसमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट को सेलेक्ट करना है। तो वही चीज़ है, हमें अगर ये सारे एप्लीकेशंस पता रहेंगे, सबके स्टेटमेंट पता रहेंगे, तो हम वहां से इनकरेक्ट वाला भी सेलेक्ट कर सकते हैं। या फिर ऐसा भी होगा कि चार ऑप्शंस हैं जिसमें कि तीन आपके जो स्टेटमेंट है वो गलत होंगे, एक आपका स्टेटमेंट सही होगा, तो इस तरीके से भी हम वहां पे उसको सेलेक्ट कर पाएंगे। तो ऐसे टाइप के जो क्वेश्चंस होंगे वही CUET PG MSc physics entrance exam में आते रहते हैं, IIT JAM में ऐसे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चन आपको करना होगा।
तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास किस तरीके से इनका यूज़ होगा और अपने क्वेश्चंस को हम बहुत आराम से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, बढ़िया से देख लीजिएगा, कुछ भी डाउट होगा तो पूछ लीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा, हम आपका रिप्लाई ज़रूर कर देंगे, या फिर अगली वीडियोस में उसको थोड़ा सा और डिटेल में डिस्कस कर लेंगे अगर ऐसा कभी आपको लगता है तो। ठीक है, कमेंट ज़रूर करिएगा, बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी है, किस तरीके के आपको जो शॉर्टकट ट्रिक्स हैं, आपके जो Crash Course है आपको उसकी ज़रूरत है। अभी हम फिलहाल कई सारे Crash Course आपके चला रहे हैं, सारी जो Crash Course की प्लेलिस्ट है चेक कर लीजिएगा। quantum mechanics है, क्लासिकल मैकेनिक्स है, आपके पास जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थियरी है, सॉलिड स्टेट फिजिक्स है, हर तरीके की जो प्लेलिस्ट है हमने थोड़ा सा बढ़िया से बना दिया है। जो पहले भी वीडियोस हमने कर रखे शॉर्टकट तरीके से, उसको इस प्लेलिस्ट में हम ऐड करके थोड़ा सा बढ़िया से ऑर्गेनाइज कर रहे हैं गाइस। ठीक है, जिससे कि आपकी जो प्रिपरेशन है हमारे चैनल के माध्यम से बहुत बढ़िया हो सकती है अगर आप कोर्सेज को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो। ठीक है, और लास्ट मोमेंट में ये जो चीज़ें हम कर रहे हैं आपके लास्ट मोमेंट के लिए यही जब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, लास्ट मोमेंट में आपको इसके रिक्वायरमेंट होगी, आपको अपने एग्जाम्स में बढ़िया करने के लिए फॉर्मूलाज को रिवाइज करना ही पड़ेगा, तभी आप अपने क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सारी वीडियोस को देख जाइए, हर एक जो वीडियोस हमने अभी तक अपडेट कर रखी है अपने प्लेलिस्ट में, बढ़िया से एक एक लाइन उसको आप देखिएगा। ठीक है, इसकी जो आपका पीडीएफ है ये जो आप लेक्चर देख रहे हैं इसमें जो भी आपके नोट्स हैं जी हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। हमारा टेलीग्राम चैनल है Raj Physics Tutorials, आप उसको भी जाके ज्वाइन कर लीजिएगा गाइस। हम वहाँ पे आपको अपने क्लासेस की पीडीएफ हो सकती हैं, आपके नोट्स हो सकते हैं, ठीक है, आपके जो असाइनमेंट हो सकते हैं, हम वहाँ पे अपलोड करते रहते हैं। ठीक है, तो उसको भी ज्वाइन कर लीजिए, हमने नया नया क्रिएट किया है तो उसको आप जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा, अगर आपको पीडीएफ चाहिए इस क्लासेस की तो वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। ठीक है, और बढ़िया से आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं अपनी क्लासेस में गाइस, आगे और भी वीडियोस में हम बात करेंगे आपके नए नए टॉपिक्स के बारे में, बढ़िया से हम आपको सारी चीज़ें समझाते रहेंगे। ठीक है, वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much, मिलते हैं आपसे अगली क्लास में।